Hello everyone. Uh, from a town, cars start at regular intervals of 30 seconds and run towards another town with a constant speed of 60 km per hour. At some point of time, all the cars simultaneously have to reduce the speed to 40 km per hour due to bad, bad weather conditions. What will be the time interval between the arrivals of the cars at the second town during the bad weather? Okay okay, तो बच्चों ये एक क्वेश्चन है इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। तो आपको क्या दिया है? पहले अपन बेसिक कंडीशन हम बना लेते हैं। हम दो टाउन्स मार्क कर लेते हैं town A and town B या town X and town Y. दो टाउन्स हमने मार्क कर लिए और इनकी बीच की डिस्टेंस मुझे नहीं पता है अभी हाल फ़िलहाल के लिए मैं इसको रोक देता हूँ मतलब मुझे आइडिया नहीं है। क्वेश्चन बोलता है कि जब एक टाउन से पहली कार निकलती है, ये वाली कार जब निकलेगी तो ये वाली कार जब निकलती है तो उसकी स्पीड होती है constant sixty kilometre per hour, sixty K M P H, okay. और सिक्सटी किलोमीटर पर आवर को क्योंकि टाइम सेकंड्स में दिया है तो आप इसको मल्टीप्लाई बाय फाइव बाई एटीन कर लेंगे, ठीक है। तो आ जाएगा सिक्स थ्री ज़ा एटीन, सिक्स टेन ज़ा सिक्सटी, तो fifty by three metre per second ये इसकी हो जाएगी स्पीड। बच्चों अब मैं आपको बोलना चाहता हूँ कि ये जो fifty by three metre per second की स्पीड जो है, इस स्पीड के साथ वो आगे फॉरवर्ड करता है। तो हमें इनके बीच की डिस्टेंस दी नहीं हुई है और आपसे पूछा है कि कुछ समय बाद इनके बैड वेदर आया और स्पीड्स एकदम से डिक्रीज हो गई, तो बताइए सेकंड टाउन पे इसका इंटरवल कितना होगा पहुंचने का। ओके, तो हम इसको थोड़ा सा ट्रिक से करेंगे, हम rather than going for a long process हम इसको थोड़ा शॉर्ट टाइम शॉर्ट तरीके से करने की कोशिश करेंगे। देखिएगा 50 बाई थ्री मीटर पर सेकंड की स्पीड से ये जा रहा है, हमें डिस्टेंस नहीं पता है, तो एक काम करते हैं, आपको सिर्फ इतना बोलता है कि 30 सेकंड में वो वहाँ पर पहुँचता है। सॉरी, कार स्टार्ट एट रेगुलर, मतलब हर 30 सेकंड के बाद एक कार निकलती है। ओके, तो अब एक काम करते हैं, तो लेट्स से ये पहली कार ए निकली यहाँ से टी इक्वल टू ज़ीरो पे, अगली कार कितने टाइम पे निकलेगी, 30 सेकंड बाद निकलेगी। तो तब तक ये पता कर लेते हैं कि 30 सेकंड में ये कितना पहुंचा होगा। अगर आप देखेंगे ए के लिए तो डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय ए हो जाएगी उसकी speed 50 by three multiplied by 30 second, that that means 500 metres. तो हम ऐसा एज्यूम कर लेते हैं कि अगला जो स्टेशन है जहाँ तक कार जा रही है वो 500 मीटर पे ही है। Okay, let's say it is at 500 metre. तो पहली कार निकली और 30 सेकंड के बाद यहाँ पर after T equal to 30 seconds ये कार यहाँ पर पहुँच जाएगी with a speed of 50 kilometre, fifty by three metre per second. Okay, तो इससे हमारी थोड़ी कहानी आसान हो गई क्योंकि आपको बीच की डिस्टेंस दी नहीं थी दोनों स्टेशन की, तो हमने मान लिया कि दोनों के बीच की डिस्टेंस 500 मीटर है। अब आप बात को समझिए, ये हर 30 सेकंड में एक कार निकलती है और उधर तक पहुंचती है, तो कंसिस्टेंटली हर कार निकल के उधर पहुंच रही है। अब क्वेश्चन में सीन क्या दिया हुआ है कि किसी कारणवश या किसी भी रीजन से उसकी स्पीड 40 किलोमीटर पर आवर हो गई है, reduce speed to 40 kilometre per hour. Okay, तो अब देखिए स्टेशन हमारा यही है, ये हमारा एक्स स्टेशन है और ये हमारा वाई स्टेशन।
तो बच्चों अगर मैं ध्यान से देखूँ इनके बीच की डिस्टेंस अब मेरे लिए फिक्स हो गई है 500 मीटर, और मुझे पता है ये जो कार है ए, ये बेसिकली अब कितनी स्पीड इसकी हो गई है 40 किलोमीटर पर आवर, और 40 किलोमीटर पर आवर को मैं कैसे लिख सकता हूँ, 40 इंटू फाइव बाई एटीन कर सकता हूँ। तो एक, अ, रैंडम सा फ्रैक्शन फिगर आ जाएगा, ट्वेंटी टू नाइन सा eighteen, okay, that means, uh, मैं करेक्ट? यस करेक्ट। तो आ जाएगा आपका 100 डिवाइडेड बाय 9 मीटर पर सेकेंड। तो ये स्पीड के साथ अब कार जा रही है। तो आप फील करिए जो भी कार वहाँ से निकलेगी 100 बाय 9 मीटर पर सेकेंड से निकलेगी। तो आपसे पूछा है कि वाई, अब इस, अ, सेकेंड सिचुएशन में वाई जो स्टेशन है उस पर कितनी देर देर बाद कार पहुंचेगी। तो पहली कार जो निकली वो निकली, तो अब इसकी जो डिस्टेंस जो है आपको ए एक्स टू वाई ए तो फिक्स है, और वो स्पीड ऑफ ए जो नई है वो है 100 बाई 9 मीटर पर सेकेंड, और इसकी जो, अ, टाइमिंग है हमें पता नहीं है। अगर एक कार जितने टाइम में एक्स टू वाई पहुंचेगी अगली सारी कारें उतने ही टाइम टाइम में पहुंचती चली जाएंगी, ठीक है। तो एस एक्स वाई हमारे दिया है 500 metre and that is equal to 100 by 9, और ये अगला टाइम आ जाएगा एक्स टू वाई पहुंचने का। तो बच्चों अगर आप देखिए इसकी वैल्यू आ जाएगी 45 second, time X to Y will be 45 second. तो बच्चों ऐसे क्वेश्चन को रादर देन गोइंग एकदम वेरिएबल्स के साथ हम एक, अ, एक इजी अप्रोच को एज्यूम कर सकते हैं जहां पर हमारा क्वेश्चन थोड़ा सा सिंप्लीफाई हो जाएगा। I hope this question is clear to you. Thank you.